नमस्कार, मैं हूं दीपिका पांडे और आप देख रहे हैं khabar today news. 18 मार्च 2022 यानी होली का दिन, जिस दिन सब रंगों में रंगे हुए थे और होली का आनंद ले रहे थे, लेकिन police तब भी जनता की सेवा में तत्पर थी। दरअसल Uttar Pradesh Police अक्सर अपनी कार्यशैली को लेकर विवादों में रहती है, लेकिन इस वर्दी के अंदर छिपे एक इंसान के गम और खुशी को महसूस करने वाले लोग अक्सर कम ही होते हैं। जी हाँ, कुछ इसी तरह का एक नज़ारा रामपुर में उस समय देखने को मिला जब एक महिला constable ने होली के मौके पर जहां एक पुलिसकर्मी की हैसियत से अपनी ड्यूटी निभाई, तो वहीं एक मां के रोल में अपनी एक साल की मासूम बच्ची को तपती धूप में दुलार करते हुए मां का फर्ज भी अदा किया। आइए बताते हैं क्या है पूरा मामला। जनपद रामपुर के police एवं प्रशासनिक अधिकारियों के निर्देश पर होली और शबे बारात के दो त्योहारों के मद्देनजर police फोर्स को अलर्ट मोड पर रखा गया था। कारण साफ था कि यह दोनों ही त्योहार बिना किसी अप्रिय घटना के और शांति के साथ संपन्न हो जाए। police कर्मियों ने अधिकारियों के इन्हीं निर्देशों को अपनी ड्यूटी समझा और तय पॉइंट पर तैनात हो गए। लोग होली खेल रहे थे, खुशियां मना रहे थे, वहीं दूसरी ओर कुछ लोग अपने अपने घरों से निकलकर मस्जिद में नमाज पढ़ रहे थे, लेकिन पुलिसकर्मी सब पर अपनी नजर बनाए हुए अपने फर्ज को अंजाम दे रहे थे। इन्हीं में से शहजाद नगर थाने में तैनात महिला constable मंजू भी थी, जिनकी ड्यूटी इसी थाना क्षेत्र के चमरौआ गांव में लगी थी। उनकी ड्यूटी में और अन्य महिला तथा पुरुष कर्मियों की ड्यूटी में बस फर्क इतना सा था कि जहां वर्दी पहनने के बाद constable मंजू अपनी ड्यूटी निभा रही थी, तो वहीं लगातार बढ़ रही गर्मी में उनके साथ आई एक साल की मासूम बच्ची को दुलारते हुए उसकी मां होने का फर्ज भी निभा रही थी। वर्दीधारी मां का बेटी के प्रति स्नेह देखकर हर कोई भावुक हो रहा था। कुछ इसी तरह की तस्वीर मीडिया के कैमरे में भी कैद हो गई। हालांकि constable मंजू मीडिया के सवालों का जवाब देने से बचती नजर आई। वहीं सहारनपुर के शाहजहांपुर से एक घटना सामने आई है, जहां सब इंस्पेक्टर नरेश भाटी ने एक महिला को आत्महत्या करने से बचाया। दरअसल 18 मार्च को सरसावा क्षेत्र की चौकी शाहजहांपुर के पास यमुना नदी के किनारे मेला लगा हुआ था, जिसमें श्रद्धालुओं की सुरक्षा को देखते हुए police बल की ड्यूटी लगाई गई थी। तभी police वालों ने पुल के ऊपर एक महिला को देखा जो नदी में कूदकर अपनी जान देना चाहती थी। तभी सब इंस्पेक्टर नरेश भाटी ने तत्परता दिखाते हुए पुल पर पहुंचकर पुल की रेलिंग पर चढ़ी उस महिला को नीचे उतारा। महिला से उसका नाम व खुदकुशी करने का कारण पूछा तो उसने बताया कि उसका नाम सीता है, वह 40 वर्ष की है, वह रामपुर मनिहारन थाना क्षेत्र के नैनखेड़ा गांव की रहने वाली है और उसकी शादी थाना रामपुर क्षेत्र के ग्राम लुंडी में राजेश के साथ हुई थी और वह अपने शराबी पति के उत्पीड़न से तंग आकर आत्महत्या करना चाहती थी। जिसके बाद police द्वारा महिला के परिवार वालों को बुलाया गया और महिला को ठीक देखकर परिवार वालों ने police के इस कार्य की प्रशंसा कर धन्यवाद दिया। वहीं सहारनपुर के एसएसपी आकाश तोमर ने सब इंस्पेक्टर नरेश भाटी के इस सराहनीय कार्य के लिए पाँच हजार रुपए का इनाम देने की घोषणा भी की। इसी के साथ अभी के लिए बस इतना ही। ऐसी ही अन्य खबरों के लिए बने रहें khabar today news के साथ।